मैंने एक बात नोट की है, जो सच्चा सिधा और इमानदार आदमी होता है उसकी जग जीरो है, जो जोड बोलता है और बैमानी करता है वो सबका हीरो है आखों में नीन बहुत है पर सोना नहीं है, यही समय कुछ करने का मेरे दोस्त इसे खोना नहीं है कभी कभी इंसान न टूड़ता है, न बिखरता है, बस ठक जाता है, कभी खुश से, कभी किसमत से, कभी कभी अपनों से नफरत हो जाएगी तुझे अपने ही किरदार पर, अगर मैं तेरे ही अंदाज में तुझसे बात करूँ सुन्दर्ता की कमे को अच्छा सुभाव पूरा कर सकता है, लेकिन सुभाव की कमे को सुन्दर्ता से पूरा नहीं किया जा सकता समय एक नभी की तरह आए, हम एक ही पाने को दोबारा नहीं छो सकते, क्योंकि जो धारा बह चुकी है, वो फिर कभी नहीं आएगी हसता हुआ चेरा आपकी साम बढ़ाता है, और हसकर किया हुआ काम आपकी भैजान बढ़ाता है उजड़ा उजड़ा सा हर सहर लगता है, हमें तो ये पुदरत का कहर लगता है इंसान ने की ऐसी भी क्या तरक्की, कि इंसान को इंसान से ही डर लगता बुराई तलास करने वाले इंसान की मिसाल उस मक्खी की तरह है जो सारे खूरत जिस्म को छोड़ कर केवल जक्म पर ही बैठती है सुख में तेरे साथ चलेंगे, दुख में सब मुख मोडेंगे दुनिया वाले तेरे बनकर तेरा हिदल तोड़ेंगे देते हैं भगवान को दोखा, इंसान को क्या चोनेंगे जिन्दगी गुजर गई, सब को खुश करने में जो खुश हुए वह अपने नहीं थे जो अपने थे वो कभी खुश नहीं हुए सहने वाला ही जानता है कि वो किस दर्द में है दुनिया तो बस उसकी जूटी हसी देखती है नफर्तों के सहर में, नफर्तों के सहर में चालाकियों के डेरे हैं वहाँ वो लोग रहते हैं जो तेरे मुपर तेरे हैं और मेरे मुपर मेरे हैं जिन्दगी के पाँच सच, मा के सिवा कोई वफादार नहीं हो सकता दूसरी बाद, गरीब का कोई दोस्त नहीं हो सकता तीसरी बाद, आज भी लोग अच्छी सोच की नहीं अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं चौती बाद, इज्ज़स सिर्फ बैसे की हैं इनसान की नहीं पाच्वी जिस इंसान को अपना खास समझो वही सबसे ज़्यादा दुख देता है कभी पीट पीछे आपकी बात चले तो घबराना मत क्योंकि बात तो उन्हीं की होती है जिनमें कोई बात होती है भलाई करते रहे बहते पानी की तरह बुराई खुद ही किनारे लग जाएगी कचड़े की तरह इंसान की नजरों में इंसान खुद की नजरों में अच्छा होना चाहिए दूसरों की नजर में तो भगवान भी बुरे हैं दूसरों को ये बता कर कि वो कितने छोटे हैं कोई भी इंसान महान नहीं बन सकता जिन में सब्द कम और समझ जादा हो जिन में तक्रार कम और प्यार जादा हो जिन में आज कम और विश्वास जादा हो भले ही धरम कम हो पर करम अच्छे हो अगर आप उम्मीद नहीं करेंगे तो आपो हासिल नहीं कर पाएंगे जो उमीद से जाता है मेनज सीड़ीों की तरह है और भाग्य लिप्ट की तरह किसी भी समय लिप्ट तो बंध हो सकती है पर सीड़िया हमेशा उचाय की तरफ ले जाती है बेर की साखा पर बैठा पंची कभी डाल हिलने से नहीं खबडाता क्योंकि पंची डाल पर नहीं अपने पंकों पर भरोसा करता बुरे वो लोग नहीं जो कहते हैं आप अपने सपनों को हासिल नहीं कर सकते बल्कि बुरी आपकी वो सोच है जो इस बात को सच मानने लगती है लच्छ के आधे रास्ते पर जाकर कभी वापस न लोटें क्योंकि वापस जाने पर भी आधा रास्ता पार करना पड़ता है नहा कर गंगा में सब पाप धो आया वहीं से धोए पापों का पानी भर लाया वारे इंसान तरीका तेरा समझ में नहीं आया सार्थक और प्रभावियों देश जिर्फ वो है जो प्राड़ी से नहीं आचरां से प्रस्तुत किया जाता है अक्सर अकेले पन से वही बुजरता है जो जिन्दीजी में सही शाइसलों को सुनता है आज कुछ ऐसा करो कि कल आख खुद को उस काम के लिए धन्यवाद दे सकें पत्जड़ हुए बिना पेरों पर नए पत्ते नहीं आते उसे तरह कटनाई और संघर सहे बिना अच्छे दिन नहीं आते जो ग्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो ग्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अध्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है पर जो हमानी होता है उसे कोई नहीं समझा सकता उसे वक्त ही समझाता है मंजिल भी मिलेंगी मिलने का मज़ा भी आएगा इस संसार में सबसे बड़ी संपत्य गुद्धी सबसे अच्छा हत्यार धैर सबसे अच्छी सुरच्छा विश्वास सबसे बड़िया दवा हसी और आश्चर की बात तो ये है सब निसल्ख है बाहर की चुनाउतियों से नहीं हम अपनी अंदर की कमजोरियों से हारते है अगर एक हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुश्कुरा दे तो जिजने वाला भी जीत को खुसी खो देता है ये है मुस्कान की ताकत क्यों डरे की जिन्दजी में क्या होगा हर वक्त क्यों सोचे की बुरा होगा बढ़ते रहे मंजिलों की और हम कुछ ना मिला तो क्या हुआ तजुर्बा तो नया होगा जाकर जीवन में सफलता प्राप्त करनी है अगर जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो महनत पर विश्वास करें किसमत की अजमाश तो जीवे में होती है सोच का ही फर्क होता है वरना समस्याय आपको कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाने आती है बदलेगा ये दुनिया सोच तो बदल के देखो उस पर विश्वास ना करें थोड़ा डूबूँगा मगर फिर से तैरा हूँगा ऐ जिन्दगी तू देख फिर मैं जीद जाओंगा पढ़ो लिको लड़ो हसो रो कुछ भी करो लेकिन जो सपना देखा है हर हाल में उसे पूरा करो जरूरतों के हिसाब से भी लोगों से जुड़े रहना एक सामान बेवार होता है लेकिन जरूरत के बगए भी लोगों से लोगों का ख्याल रखना एक अच्छे बेट की पैचान होती है